तो अभी मॉर्निंग का टाइम है और मैं यहाँ पर ब्रेकफास्ट बना रही हूँ तो मैंने ओयल में प्याज और मिस डाल दिया था और इसके बाद मैं इसमें जो तुरही होती है न वो एड़ कर दूँगी और सब्जियां बहुत जल्दी बनाना पड़ता है थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल दूँगी और डाल कर फिर मसाले के सथ अच्छे से बुनोंगी तो यहाँ मैं अच्छे से बुन के तयार कर लूँगी सब्जी को और बस अब इसमें मैंने यहाँ पर गैस कम करकिया और मिर्च एड़ कर दूँगी और यहाँ पर मैंने मि तो बस यहां पर नमक भी डाल दिया है मैंने अब इसमें कूट कर अच्छे से इसका मिक्सर बना लूँगी कूट कर और इसको मैं दही में डाल दूँगी इसे बहुत अच्छी टेस्टी चटनी बनकर तयार होती है दही की इस तरीके से जरूर ट्राइब कीजेगा आप अच्छी बनकर तयार हो गई है बहुत ही टेस्टी लगती है तुरही की सबजी आप चाहें तो चने की डाल डाल कर भी से बना सकते हैं अब मैं प्लेटिंग कर लोगी क्योंकि हजबन को सुबह सुबह दॉक्टर के पास जाना है थोड़े बहुत और रिपोर्ट तैस्ट कर तो यहां पर मेरी थाली तयार हो गई है और अब मैं अपने हजबन को खाना दे दूंगी और इसके बाद मिलती हूं मैं आपसे गुद मॉर्निंग अलफ यो कैसे हैं आप आप असीना देख सकते हैं कितना जादा आ रहा है संदूर लगाया था पूरा उतर रहा है एक सिकिन तो हस्बन को खाना दे मेरी हस्बन खाना वगरा खा कर जा रहा है तेस्ट के लिए तो आपको में दिखा देती हूं में लिप्ट का भी वो यूज नहीं कर रहे है क्योंकि फिर लिप्ट में बटन टाच हो जाता है और लोगों के हाथ लगते हैं तो इसलिए में वह सीडिय खाना देना बहुत जरूरी है अभी वो दुबारा से रिपोर्ट के लिए गये हैं क्योंकि एक कुछ और रिपोर्ट से जो डॉक्टर ने कराने के लिए बोला है तो वो कराने गये हैं जब लोगों को तो चैसे आप लोगों को कि देखिए नाओ तो कि अच्टा नेंगे कर लेंगे फिर मेलुंगी आप से आप लोगों को विश्ट करना बहुत ज़रूरी होता है मुझे तो इसलिए और पीछ आप देखते हैं कि तो सब्जिया पढ़िए उनको मुझे फ्रिद्म एजस्ट करना है आए दिन आज कल नहीं नहीं सब्जिया लेकर आ रहे हैं ताकि फ्रेश खाएं और भीमार ना पढ़ें बस और या करें ध्यान तो रखना कि हैं पूरा काम पढ़ गया है मुझे सुबह अलग खाना बनाना पढ़ रहा है तो पैर में अलग रात को अलग पूरा दिन कुकिंग में जा रहा है मेरा तो चलिए ठीक है लेती हूं आप से थोड़ी दिल में खागी पर मैं अभी ब्रेकफास लेकर बैट गई हूं तक्ष भी मेरे साथ ब इतना यम बनता है ना और इसके लिए पराठे खायेगा चुकि अनुक भी चपाती खा रहे है आप इसके लिए पराठे खायेगा बहुत ही अच्छा लगता को किसी भी सबजी की नीड नहीं होने वाली है तो चलिए मैं अपना इंजॉय करती हूं बहुत ही यमी सा कर इसके पापा को देने जारी तक सब्सक्राइब करता है ना चाहते पीच में आया जाता है वह और अभी आप लोगों साथ खुशकपरी शेयर करनी है वह आने ही वाला है बस नीचे हैं अभी आपके साथ वह शेयर कर देती हूं तो हां जी बहुत जल्दी वह आपके साथ तो यह आ गया है मेरे घर cooler तो कली मतलब आ गया था मतलब phone उसको हमने order कर दिया था और आज यह आ गया है actually जिस flat में हम लोग रहते हैं उसमें हमने six month के लिए monthly rent पे AC लगवा रखा था लेकिन अभी AC डॉक्टर ने में भी मना कर रखा है करोना का टाइम में AC बहुत कम हम लोग यूज़ कर रहे हैं लेकिन बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है तो हमने सुचा चलो cooler ही purchase कर लेते हैं तो यहां पर हमने यह वाला cooler ले लिया है इसको चल्दी से मैं घर में लगा लूँगे घर पुरा बिखरा बिखरा हुआ है मुझे सफाई करनी है तो प्लीज इग्नॉर कीजिएगा और फटा-फट से चलिए इसको मैं adjust करा देती हूँ तो चलिए मिलती हूँ आप से अब बालकरी में लगा दूँ मैं बाद मैं adjust करूँगे कैसे भी करके एक बड़े जाड़ो उटाओगे ना इरे काले रावल सरका भी सकते हो आप हाँ अंदर ही लगेगा बालकरी से को अंदर हम आएगी कोलर हमने हाँ पर चेस किया है नई टेकनोलीजी का कोलर है इसके अंदर ग्रास की बिल्कुल भी नीड नहीं है यह देख रहे होगे आप स्प्रिंग टाइप में लगा हुआ है तीन साल तक कि इसकी वारेंटी है और जैसा उन्होंने मुझे बताया है इसमें बिल्कुल भी जिसे हम हर बार कूलर में गहास दलवाते हैं वो दलवाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है और इसका लैंथ भी आप देख सकते हैं अच्छा खासा लंबा है मतलबाई है इसकी इस कूलर की और बाद में इसको लगा कि चैक भी कहता हवा भी बहुत अच्छी खासी आ रही यहां पर तक्ष लग गया आपको सारे स्पेशिफिकेस्टिन बताने के लिए कि ममा यह पंप है यह मोटर है जब से आया तब से इसी में लगा हुआ था और मैं इसकी पूझा करूंगी थोड़ी देर के बाद क्योंकि अभी मुझे कूकिंग करने के बाद में कूलर की पू पटाकर और इसकी में एक चीज़ मैं बता दूँ यह देख लीजिए आप यह वाला जो मैं बता रहे दिने घास की जरूतनी इस तरीके का कुछ लगा हुआ है जिसकी तीन साल की वारंटी उन लोगों ने दी है पस यहीं बताना था आपको यही मेरी खुशी थी आप लोग पकाती नहीं हो ज्यादा मसालों को मैं लाल नहीं करती हूँ पर सलका सा गोल्डन ब्राउन होता उसके बाद में लस्तन और अध्रक का का पेस्ट ऐड़ कर देती हूं और पर बास इसके इंदर जैसे ही इसका कच्चा पंदूर हो जाएगा इसमें मैं टामाटर की प्योरी कर दूँगी दो बड़े बड़े टमाटर मैंने पीस लिए हैं उसकी प्योरी को एड़ कर दिया इसमें फिर नमक एड़ कर दूँगी और थोड़ी दर के लिए भूनने के लिए छोड़ दूगी मैं अपनी सारी चीज़ा आपके साथ शेयर करती हूं मैं सोस्ती हूं जो भी म मतर आड़् कर दूँगी मतर एक्चुली मैंने बॉयल नहीं किया है इसलिए ही पर इसी स्टेज़ पर आड़ कर रही है ताकि थोड़े से कुक हो जाए उसके पाद पनीर बाद में आड़ करूँगी तो यहाँपर मैने मतर आड़ कर दिया है मतर को दो मिन तक भूनने के ल कर दोंगी और दो मिनट के लिए धकर पका लूँगी जब धकर यह पक जाएगा तो अच्छे से मसाले भी हमारे भुण जाएंगे दो मिनट के लिए मैं से धक लोगी दो मिनट बाद फिर मैं इसको चेक करती रहूँगी बीच बीच में और थोड़ी सबजी तुरही की रखी हुए इसकी पापा ने कहा है मुझे तुरही की भी सबजी दे देना बहुत अच्छी बनी हुई थी तो यह भी मैं उनकी ठाली में दे दूँगी उनको घाने के लिए और यहां पर यह बन गया है और थोड़ी सी मैं लाल कलर वाली लाल मिर्च एड़ कर रही हूँ इससे कलर बहुत अच्छा आता है और इसी स्टेज पर मैं पनीर एड़ कर दूँगी तो यहां पर मेरे सारे के सारे जो पनीर मैंने ग्रेवी बना रही हूं आप चाहें तो अपने साब से ग्रेवी बढ़ा सकते हैं तो बस अब इसमें बॉय आने के लिए से पकाऊंगी बहुत ही ईजी और बहुत ही टेस्टी बनकर सब्जी यह तयार हो जाती है तो बस अब इसे ढखकर पका लोंगी मैं 10 मिनट के लिए सा इसको अब झाल यगे इसको ठोड़ा सका ग्रेवी बढ़ने करने चाहती थी इसलिए ठोड़ा सा और पकाऊंगी इसको को चुके हैं और मीरी सब्जी पके तियार होगा है मैं इसमें गरम असाला भी हलका से अईड गया था वह की पोगई है तो इसमें इसमें धनिया बना दिया है मतर पानेर की सब्जी है और यहां पर चटनी है तो बस इस तरीके की थाली है आज की हमारी रात की तो फटाफट से पावन को थाली दे बना देती हूं और प्यास देना बिल्कुल मत भूलिया जितनी वर बर भी खाना देज़ा ना बहुत जुरूरी है क्योंकि कई चगा बोल रहे हैं कि प्यास बहुत अच्छा होता है तुम यसलिए हर खाने में युद्धे में आगए थी तो रूम में आप देछ सकते हैं तक्ष को कितना प्यार हुजाती है नहीं चीज जो भी घर में आती है तक्ष बहुत क्यार करता है बहुत अच्छा बच्चा है यह तो आप देख सकते हैं पूरे कूलर को साफ कर रहा है अच्छे से कहा रहा है ममा कूलर साफ कर देता हूँ भी पूजा करेंगे और मैं यहां नाओ धोकर आ गई थी पूजा करने के लिए तो बस तक्ष को ही देख रही थी फटाफट से पूरे कूरर को साफ कर रहा है और यहां पर हम लोग जोद जला लेंगे तो मैंने यहां पूजा की पूरी तयारी कर लिए इसके पापा ने कहा तक्ष के हाथ से पूजा करा दो ते जाए एक र oppose पूजा की जाती है किसी वी लोहे का जैसे आलो ही की चीज आती है उसके ओपर साथ बनाया जाता है उसके पर कुमकुम लगाया जाता है कि यहां पर मैं फिल शिंदूगों के बस पर ना रहे हूं तो बस पर साथ इसके बस बना लूए और तक्ष के एहां इना पूजा भी हो जाएगी तो यहां पर मेरा सात्या भी बन गया है और सात्या बनने के बाद यहां पर तक्ष पूजा कर रहा है अच्छे से पादक्ष बोला ममा मैं करूंगा पूजा मुझे नहीं करने दिया उसने अगर बतलब दिये को हाथ तक नहीं लगाने दिया उसने मुझे तो यहां पर पूजा हो गई है तक्ष की और यहां पर सात्या और ओम बना दिया है मैंने इसके ओपर अक्षत डाल देगा तक्ष मिश्जी अच्छी लगती है तो प्लीज लाइक शेर और कमेंट किया हीजिए और सब्सक्राइब कर लीजे मेरे चैनल को और नोटिफिकेशन के बैल आइकोन को भी प्रेस कर दीजे ताकि मेरी नहीं नहीं वीडियो आप सभी को मिलते रहे तो थाइंक्यू गाइस बाबाई